राम राम दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त शिवानी मांगवानी और आज हम जानेंगे कि कौन है ankit baiyanpuriya और कैसे अंकित ने की 75 डे हार्ड चैलेंज की शुरुआत। और इसके साथ ही हम आपको बताएंगे अंकित के मंथली इनकम और उनके नेटवर्थ के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की हमारी इस वीडियो को। अंकित सिंह, जिन्हें ankit baiyanpuria के नाम से भी जाना जाता है, एक YouTuber, body builder, fitness influencer और एथलीट है। अंकित एक मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं और बयानपुर गांव हरियाणा में रहते हैं। उनका जन्म 31 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ था। उनकी कॉलेज की पढ़ाई महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय से हुई है और अंकित राम राम भाई सारिया ने कहने के लिए फेमस हुए हैं। इसके साथ ही वह 75 डेज हार्ड चैलेंज के लिए भी प्रसिद्ध है। यूट्यूब पर ankit baiyanpuria के 7,07,000 सब्सक्राइबर हैं और इंस्टाग्राम पर 2.6 मिलियन फॉलोअर्स हैं। चलिए अब बात करते हैं 75 डे हार्ड चैलेंज और अंकित की जर्नी की। तो अंकित ने 28 जून 2023 को ये चैलेंज लिया था और अब इसे 60 से ज्यादा दिन हो चुके हैं और वहीं अंकित की कामयाबी का ये सबसे बड़ा जरिया बना जब अंकित ने अपने 75 डे हार्ड चैलेंज की वीडियो को अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया और राम राम भाई सारिया ने की लाइन पर सब लोगों का दिल जीत लिया। तो चलिए एक छोटा सा इंट्रो आपको 75 डे हार्ड चैलेंज का भी दे देते हैं कि आखिर ये क्या होता है। तो चलिए इसके बारे में आपको दोस्तों बता देते हैं। तो बता दें कि ये चैलेंज है 75 दिनों का, जिसमें आपको 5 नियमों का पालन करना होता है, जो कि इस प्रकार है। नंबर 1, आपको एक हेल्थी डाइट फॉलो करनी होती है जिसमें चीट मील और अल्कोहल नहीं होनी चाहिए। नंबर 2, आपको रोज 4 लीटर पानी पीना होता है। नंबर 3, आपको रोज अपनी सेल्फी लेनी होती है। नंबर 4, आपको 10 पेज कोई भी नॉन फिक्शन बुक पढ़नी होती है। सबसे लास्ट और 5, आपको दिन में 2 टाइम 45 मिनट के वर्कआउट करने होते हैं, जिसमें से एक आउटडोर होना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं अंकित की नेटवर्थ की। तो अंकित यूट्यूब और इंस्टाग्राम से हर महीने लगभग 60 से 70 हजार रुपए कमाते हैं, जो सालाना 8 लाख रुपए होते हैं। इसके साथ ही अंकित बुल न्यूट्रिशन कैफे के ऑफिशियल एथलीट हैं और मसल ब्लेस की ब्रांडिंग करते हैं, जिससे वो सालाना 2 से 3 लाख रुपए कमाते हैं। वहीं 2023 तक ankit baiyanpuria की कुल संपत्ति लगभग 10 से 12 लाख पर ईयर है और नेटवर्थ लगभग 25 से 30 लाख होने का अनुमान है। तो शुक्रिया दोस्तों हमारी वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए। आपको कैसी लगी हमारी ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।